हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं WhatsApp unban kaise kare. तो दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही शानदार तरीका बताने वाला हूं, इसकी मदद से आप अपने WhatsApp को unban कर सकते हैं। और मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे बैन होता है WhatsApp और क्या-क्या एक्टिविटी आप कर देते हो जिसके कारण आपका WhatsApp बैन हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो देखें, वरना आपके कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों, टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे अमेजिंग वीडियो और देखने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने WhatsApp को डाउनलोड कर लेना है, प्ले स्टोर से पूरा WhatsApp हटा देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि आपको क्या-क्या प्रोसेस इसमें करना है और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वरना आप बाद में बोलोगे कि मेरा WhatsApp unban नहीं हुआ है। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि WhatsApp कैसे बैन हुआ है, क्यों बैन हुआ है। दोस्तों अगर आप WhatsApp पर गलत एक्टिविटी कर देते हो, किसी को मैसेज वगैरह कर देते हो गलत, तो यहाँ पर आपका जो WhatsApp है वो बैन हो जाता है, क्योंकि वो सामने वाला आपकी रिपोर्ट करा देता है WhatsApp पर। इस वजह से आपका WhatsApp बैन हो जाता है। अगर आप जी बी WhatsApp यूज़ कर रहे हैं या फिर कोई अदर WhatsApp यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, या स्टेटस देखने का एप्लीकेशन आपने डाउनलोड किया हुआ है जिससे आप डिलीट मैसेज वगैरह भी देखते हैं, स्टेटस भी देखते हैं, तो दोस्तों आपको उन एप्लीकेशनों को हटा देना है, क्योंकि उनके वजह से भी आपका जो WhatsApp है बैन हो जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि WhatsApp को unban kaise kare. तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा ऊपर, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर हेल्प वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है दोस्तों। हेल्प वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको this doesn't answer my question नीचे ग्रीन लाइन पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको डिस्क्राइब your problem, जो आपने गलतियाँ की है वो आपको क्लियरली यहाँ पर लिख देना है दोस्तों। आपको इसमें झूठ बिल्कुल भी नहीं लिखना है, आपने जो भी गलती की है उसको एक्सेप्ट कर लेना है। तो WhatsApp की टीम है उससे आपको रिक्वेस्ट करना है कि हमारा जो WhatsApp है गलती से हो गया है दोस्तों, तो आप उसको unban कर दीजिए। तो यहाँ पर इंग्लिश में लिखना है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर पहले से ही कॉपी करके रखा है, तो मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ दोस्तों। पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपने हिसाब से जो भी आपने गलतियाँ की प्रॉब्लम आ रही है वो यहाँ पर आपको लिख देना है इंग्लिश में। उसके बाद यहाँ पर माय कॉन्टैक्ट करके यहाँ पर या फिर my number लिखकर यहाँ पर आपको अपना जो नंबर बैन हुआ है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो प्लस वाला आइकन दिख रहा है दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर जो आपका WhatsApp बैन का जो फ़ोटो है, स्क्रीनशॉट है, वो ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऐड कर देना है गैलरी में से। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है।
यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर this doesn't answer my question पर क्लिक करना है और किसी पर भी क्लिक नहीं करना है दोस्तों। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपको जो ये सेंड का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको सेंड कर देना है, ईमेल सेंड कर देना है, जिससे ये WhatsApp जो टीम है उनके पास ये चला जाएगा और वो इसको रीड कर कर पढ़कर आपको रिप्लाई कर देंगे दोस्तों। 24 घंटे के अंदर अंदर आपका WhatsApp unban हो जाएगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसे अमेजिंग वीडियो और देखने के लिए।